जाने कहां गए वो दिन कैते थे तेरी राहा में नजरों को हम बिछाएंगे नमस्कार स्वागत आप सब का नारट टीबी पर दोस्तो आज एक बार फिर बात होगी भारते टेली विजन के इतिहाज के सबसे काल जई धारावाईक रामान सागर रामाड की नारट टीबी पर इससे पहले रामाड पर ना जाने कितनी बाते हो चुकी हैं रामाड के कलाकारों के बारे में नारट टीबी ने आप सब तक सबसे सच्ची और सटीक जानकारी पहुचाई है उसी क्रम में मैं आप सब का दोस्त अनुराक शोरिवनसी एक बार फिर हाजिर हूँ रामाड के एक और भूले विसरे सितारे की कहानी लेकर जिन्होंने रामाड में विवेसर की भूमिका इतने शिद्दत से निभाई कि लोग आज भी इनके इस करदार के लिए इनने याद करते हैं जी हाँ हम बात कर रहे हैं मोकेश रावल की जो की गुजराती सिनिमा के एक जाने माने अभिनेता थे साथी साथ इन्होंने कई वॉलिवूट फिल्मों और टेली वीजन धारा भाहिकों में भी अपने बहतरीन अभिने से लोगों का दिल जीता आए नजर डालते हैं इनके वास्तविक जियोन पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमाम लोगों को बता दें कि हमें ये सारी जानकारी उनके कजिन व्रदर श्री वीजे रावल जी से मिली हुई है मुकेश जी का जन्म सन 1950 में महाराश मुंबई में हुआ था इनके पिता श्री रवी संकर रावल जी बैंका बरोदा के कर्मचारी थे मुकेश जी अपने माता पिता के तीन संतानों में सबसे बड़े थे इसके बाद इनके दो भाई देवेश और चंद्रेश इन्होंने अपनी प्रारमिक शिक्षा जी एच हाई स्कूल बोरी बली से संपन की आगे की पढ़ाई इन्होंने पोदार कालेज मटूंगा से की वो साल था 1968 और इसी साल इन्होंने पोदार कालेज के एक ड्रामा कमपर्टीशन में हिस्सा लिया ड्रामा का नाम था आनुनामते नाटक इसके बाद तो मुकेश जी की दिल्चस्पी अभिने की तरफ बढ़ती चली गई और इन्होंने इंटर कॉलेज अस्तर पर होने वाले ड्रामा कमपर्टीशन में हिस्सा लेना शुरू कर दिया ये इनके अभिने का ही कमाल था कि उस साल इन्हें हर ड्रामा कमपर्टीशन में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला ये सिलसला यही नहीं रुका बलकि कॉलेज में हर साल होने वाले कमपर्टीशन में इन्हें बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिलता रहा पर ड्रामे से ही तो घर का खर्च चलने वाला नहीं था जीव को पारजन के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ता सो इन्होंने अपने पिता जी के कहने पर बैंका बरोदा में नौकरी ज्वाइन कर ली और वो साल था 1971 नौकरी चल रही थी पर इन्होंने ड्रामा नहीं छोड़ा नौकरी के बाद भी जो समय मिलता यह उसे थियेटर में दिया करते इसी बीच इन पर नजर पड़ी कांती मडिया जी की जो की गुजराती थियेटर के एक बड़े मशहूर डिरेक्टर थे इन्होंने अपने एक नाटक अमे बरसना पंखी में मुकेश जी को मेन हीरो के रूप में चुना जिसमें मुकेश जी के अपोजिट थी गुजराती सिनेमा की जानी मानी अभनेत्री सोजाता महता इसके बाद इनके अभिने का सफर बड़ी मजबूती से आगे बढ़ता चला गया इसी बीच जब गुजराती फिल्मों का दौश शुरू हुआ तो मुकेश जी गुजराती फिल्म निर्माताओं की पसंद बन कर उभरे इन्होंने कई गुजराती फिल्मों में भी काम किया पर थियेटर का साथ नहीं छोड़ा फिल्मे और थियेटर साथ साथ चलते रहे और आई आपको बताते हैं वो किस्सा जिसने इनके अभिने के करियर को यादगार बना दिया बात है 1986 की जब रामान सागर अपने नए धारा भाहिक रामाड के लिए कलाकारों की तलाश में थे और इसी सिलसले में वो इंडियन नेशनल थियेटर पहुचे जहाँ वे मोकेज जी के अभिने से इतने प्रभावित हुए कि इन्होंने मोकेज जी को रामाड में काम करने का आफर दे दिया मोकेज जी को देखकर रामान सागर जी ने पहले ही ये मन बना लिया था कि मोकेज जी को वो विवीशड का किरदार देंगे फिर भी उन्होंने मोकेज जी की इच्छा जाननी चाही बोले कौन सा किरदार करोगे मुकेश जी ने कहा इंद्रजीत का रामन सागर जी ने इनके दो स्क्रीन टेस्ट लिए एक इंद्रजीत और दूसरा विवीशर जिसमें सबसे अच्छा परिडाम विवीशर वाले किरदार का ही आया और अंत में ये नड़े लिया गया कि विवीशर का किरदार अगर कोई निभाएगा तो वो हैं मुकेश रावल रामानन सागर जी की दूर दर्शिता बिलकुल सटीक बैठी और विवीशर के किरदार ने मुकेश रावल को रातो रात प्रसिद्धी दिला दी एह बिधिकरत सप्रेम विचारा आयव सपद सिंधु एह पारा कपिन बिभीशन आवत देखा जाना को रिप तुत बिसे खा दूरी ही दे देखे वैव भ्याता नेनानंद दान के दाता रामार के बाद इन्होंने दोर दर्शन के कई और धरावाहिकों में काम तो किया ही साथी साथ बॉली बुट फिल्मों के दरवाजे भी इनके लिए खुल गए तिरंगा, कोहराम, जिद, आवजार आधि कई बॉली बुट फिल्मों में इन्होंने अपने बहतरीन अदाईगी से लोगों का दिल जीता सब कुछ अच्छा चल रहा था मुकेश जी की पतनी सरला से इनकी तीन संताने थी दो बेटिया और एक बेटा बात है सन 2000 की इसी बीच कुछ ऐसा वाक्या हुआ जिसने मुकेश जी को अंदर से तोड कर रख दिया उनका बेटा दिज जो की मात्र 18 साल का था कॉलेश से घर लोटते समय उसकी ट्रेन से गिर कर मौत हो गई एक बात का अपने जवान बेटे को कंधा देने का दुख क्या होता है या आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं 2001 में इन्होंने अपनी बैंक वाली नवकरी से भी रिटार्मेंट ले लिया समय बीता गया और मौकेज जी अपने इस दुख को धिरे धिरे भूलने लगे ये इनकी जिंदा दिली ही थी कि इन्होंने अभिने का साथ नहीं छोड़ा थियेटर, गुजराती सिनिमा, हिंदी फिल्में और धारावाहिकों के माध्यम से इनके अभिने का सफर चलता रहा फिर 2016 में कुछ ऐसा हुआ जिसने पूरे हिंदुस्तानियों की दिलों को जग जोर कर रख दिया 16 नवंबर के सुबा 9 बजे इनकी डेट बॉडी कांदी वली रेलवे ट्रेक के पास मिली जिसने भी ये खबर सुनी सन रह गया दरसल मुकेज जी एक गुजराती फिल्म की डबिंग करने घर से निकले थे जल्दबाजी में रेलवे ट्रेक पार करते समय एक ट्रेन की चपेट में आ गए जहां तुरंत इनकी मृत्य हो गई मीडिया में ऐसे भी अफवाएं उड़ी कि इन्होंने आत्मत्या कर ली है लेकिन इस वीडियो का देखने के बाद आपको मालम चली गया होगा कि ऐसा जिंदा दिल इंसान कभी आत्मत्या नहीं कर सकता मुकेजी की दोनों बेटियां विपरा और आर्या भी एक्टर्स हैं जिन्होंने बहुत साइट टीवी सिरियल्स में काम किया हुआ है इनकी छोटी बेटी आर्या अभी टीवी सिरियल्स में काम कर रही है तो दोस्तों मिद करते हैं कि आज का ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा वीडियो कर आपको अच्छे लेगी हो तो लाइक करें शेयर करें चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो और पुराने वीडियो देखने को मिलते रहें नारट टीवी के फेस्बूक पेज को जरूर लाइक करें ताकि आपको वहां से नारट टीवी से जुड़े अपडेट मिलते रहें तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई कहानी के साथ तब तक के लिए नमस्कार